संजय राउत बोल रहे थे ये तो बाला साहब के विचारों को जिंदा रखने की लड़ाई है और ये चुनाव उसी पर हो रहा है। बताइए साहब, आज अलग अलग जगह गए, ये तो अच्छा वो उद्धव जी और एकनाथ जी श्रद्धांजलि देने के लिए।
बिल्कुल, Balasaheb Thackeray का जो स्मारक बना है वो दादर में जो महापौर निवास था उसी पे बनाया गया है। जो महापौर निवास था बीएमसी का, वहाँ पर Balasaheb Thackeray का स्मारक बनाया गया है। uddhav thackeray वहाँ गए, एकनाथ शिंदे अलग गए। उम्मीद थी कि कांग्रेस के और बड़े नेता आएंगे, लेकिन अभी कांग्रेस के कोई बड़े नेता महाराष्ट्र के नजर नहीं आ रहे हैं। संघ के भी कुछ पदाधिकारी आज सुबह स्मारक पर गए थे। देखिए, Balasaheb Thackeray का 17 नवंबर 2012 को देहांत हुआ था। उसके एक डेढ़ महीने पहले दशहरे की रैली पर Balasaheb Thackeray को लेकर चर्चा चल रही थी कि Balasaheb Thackeray आएंगे कि नहीं आएंगे, उनकी तबीयत बहुत खराब चल रही थी। तो Balasaheb Thackeray ने कहा कि मैं जाऊंगा नहीं, लेकिन मैं रिकॉर्ड भाषण कराता हूं, उस रिकॉर्ड भाषण को आप वहां पर शिवाजी पार्क में सुनाइए।
मुझे याद है वो।
फिर उन्होंने जो रिकॉर्ड भाषण करवाया तो उन्होंने बहुत कांग्रेस पर तीखा हमला बोला था और उन्होंने कहा था कि कांग्रेस की जो पांच कड़ी है, उस पांच कड़ी में उन्होंने पांच लोगों के नाम लिए थे। उसमें सोनिया गांधी, राहुल गांधी, रॉबर्ट वाड्रा, प्रियंका गांधी और अहमद पटेल का नाम लिया था और कहा था कि इन पांचों से देश को बचाने की जरूरत है और सोनिया गांधी का इस देश के अंदर क्या काम है। वो हमलावर उन्होंने बहुत तगड़ा भाषण उसके बाद, बिल्कुल जो रिकॉर्डेड भाषण था उनका जो आखिरी, उसमें उन्होंने बहुत तीखा कांग्रेस के हमला बोला था।
मतलब अपनी लास्ट पब्लिक स्पीच में भी वो ये कह रहे थे।
लेकिन Balasaheb Thackeray का जो जीवन रहा उसमें ऐसा भी नहीं रहा कि कांग्रेस से उनके संबंध नहीं थे और हमारा अधिक से उनके बहुत अच्छे संबंध रहे। उन्नीस सौ पिचासी में जब पहला विधानसभा चुनाव हुआ था तो शरद पवार की कांग्रेस पार्टी के साथ Balasaheb Thackeray का गठबंधन हुआ था। उसमें जॉर्ज फर्नांडिस की पार्टी शामिल रही थी और भारतीय जनता पार्टी का भी उसमें गठबंधन रहा था। अब्दुल रहमान अंतुले के साथ तो उनकी बहुत अच्छी दोस्ती रही थी, जो महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री रहे थे।
अंतुले के साथ तो दोस्ती रही।
डांगे जो कम्युनिस्ट के बड़े नेता थे, Balasaheb Thackeray के करीबी मित्रों में शामिल थे। तो ऐसा नहीं था कि
नहीं नहीं मतलब लेकिन आज आज मतलब वो जो काम uddhav thackeray ने पांच साल पहले किया, बाल ठाकरे किसी भी हद पर जाकर वो कर सकते थे?
नहीं, कभी नहीं करते, कांग्रेस साथ कभी नहीं जाते वो, इसमें कोई दो राय नहीं है। वो विपक्ष में बैठते हैं और कांग्रेस से सरकार में कभी नहीं जाते। भले ही उन्हें मुख्यमंत्री पद का ऑफर दिया जाता, उन्हें कहा जाता कि आपको मुख्यमंत्री बना देंगे, आपके बेटे को मुख्यमंत्री बना देंगे, आपके बेटे raj thackeray को मुख्यमंत्री बना देंगे, आप जिसका नाम दोगे उसको मुख्यमंत्री बना देंगे। उसके बाद भी यह था कि Balasaheb Thackeray कभी कांग्रेस से सत्ता में शामिल नहीं होते, यह तय था। उनकी राजनीति कांग्रेस के विरोध की राजनीति रही है और बहुत आक्रामक रुख उन्होंने अख्तियार किया। एक बार प्रमोद महाजन या लालकृष्ण आडवाणी या अटल बिहारी वाजपेयी इतना आक्रामक रुख तो महाराष्ट्र में जाकर कांग्रेस पर नहीं करते थे जितना Balasaheb Thackeray ने आक्रामक कांग्रेस पर उन्होंने किया। अब्दुल रहमान से बहुत अच्छी मित्रता होने के बाद भी उन्होंने कांग्रेस को हमेशा ललकारा और विरोध किया। तो कांग्रेस वो कभी सरकार नहीं जाती, यह तय था।
उनकी आखिरी स्पीच में कुछ और बात भी थी, उसकी बात अभी करते हैं, लेकिन मोदी जी की बात सुन ली राहुल गांधी ने। देखिए,
और बिल्कुल सौरभ, और लेकिन इसमें देखें तो जैसा कि आपने पहले बताया कि यार ये होता भी है कि अक्रॉस the party सब कोई इस तरह की जो श्रद्धांजलि वाले शब्द देता है सोशल मीडिया के मार्फत, वही शब्द है, उसमें एक लाइन भी कुछ ऐसा नहीं है जिस पे विचारधारा का मसला आए या कहीं से लगे राहुल गांधी की उनकी तारीफ कर रहे हैं, ये हो भी नहीं सकता। और संजय राउत जो कह रहे हैं कि आज ये लड़ाई Balasaheb Thackeray के विचारों को बचाने की लड़ाई है, तो उसके अगली पंक्ति के हिसाब से सोचे सौरभ, और ये बड़ा दिलचस्प रहेगा कि IndiaTV के चेयरमैन रजत शर्मा जी का जो शो आपकी अदालत में जब बाला साहब आए थे तो उसमें उन्होंने उनसे सवाल पूछा था रजा जी ने कि क्या बाला साहब कहा यह जाता है कि विवादित ढांचे जिसे बाबरी मस्जिद कहा जाता है, इसको गिराने में आपका हाथ था। Balasaheb Thackeray का जवाब था कि नहीं, बिल्कुल उसको गिराने में मेरा कोई हाथ नहीं था, बल्कि उसको गिराने में मेरा पाँव था। क्या उस विचार को बचाने की आज लड़ाई हो रही है? और यही नैरेटिव खड़ा करने की कोशिश कर रही है बीजेपी। चाहे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बाद बाद जब इस बात को कहते हैं कि राहुल गांधी से बुलवा तो दे कि हिंदू हृदय सम्राट थे Balasaheb Thackeray, या अमित शाह कहते हैं या देवेंद्र फडणवीस कह रहे हैं, तो कोई भी नेता बीजेपी का अगर ये बात कह रहा है तो वो चाहता है कि इस नैरेटिव को उस डिस्कोर्स में लेके जाए ताकि शिव सैनिक तक ये बात पहुंचे कि देखो uddhav thackeray ने क्या कर दिया और कांग्रेस के पक्ष में वोट नहीं करना है।
सर।
सर एक हमारे जो मित्र हैं अवधेश जी, उन्होंने कुछ दिनों पहले, आज नहीं, कुछ दिनों पहले एक वीडियो शेयर किया था। या
मैं मेरी शिवसेना की कांग्रेस नहीं होना दूंगा, नहीं, कभी नहीं। और मुझे जब ये मालूम होगा कि हो रही है तो I will close my shop. अलग नहीं, नहीं चाहिए।
हम्म, दुकान बंद कर दूंगा।
ये मतलब आज के रेफरेंस में नहीं, ये, ये Balasaheb Thackeray का अवधेश जी ने किया था।
शिवसेना चुनाव नहीं लड़ेगी। चलो कहाँ जाएंगे लोग, कहाँ जाएंगे?
मैंने कहा ये सामयिक है जो आप चर्चा कर रहे हैं कि कांग्रेस जो समीर जी
आज जो मान सम्मान तुम्हें मिल रहा है शिवसेना के नाम पर मिल रहा है।
ये मैंने इसी के बारे में पूछा था आदित्य ठाकरे से मुंबई के कार्यक्रम में, तो वो बताने लगे नहीं नहीं नहीं, आप लोग आधा बयान दिखाते हैं हमेशा, उन्होंने तो कुछ और कहा था, ये उन्होंने नहीं कहा था, वो कुछ उन्होंने जिस पर जस्ट, इसको जस्टिफाई किया था उन्होंने।
जी, ये उनका रिकॉर्डेड बयान है जी। और मैं Balasaheb Thackeray से मतलब मेरी भी मुलाकात का मौका मुझे मिला, दो बार मुलाकात मेरी हुई, और मैं समझता हूँ कि बाला साहब के लिए बहुत सारे लोग उनके खिलाफ खड़े रहने वाले भी बहुत लोग रहे।
अच्छा,
एक बार तो चुनाव आयोग ने उनके चुनाव अधिकार को, वोट के अधिकार पर भी पाबंदी लगा दी, छः साल तक वो चुनाव भी निन्यानवे में वोट की लड़ाई उसके खिलाफ हुई।
निन्यानवे में।
लेकिन वो अलग मिट्टी के जो लोग होते हैं ना, उस तरह के लोगों में से बाला ठाकरे हैं, Balasaheb Thackeray हैं, जो खुद ठीक समझते हैं उस पर वो अड़े रहते हैं, खड़े रहते हैं, उस तरह के वो नेता रहे। आपको उनकी विचारधारा पसंद हो नहीं पसंद हो, आप सोचिए कि शिवसेना की लड़ाई सबसे पहले दक्षिण भारतीयों के साथ शुरू हुई थी, क्योंकि उस समय दक्षिण भारतीय लोग वहां पर व्यवसाय में बड़ी जगह बना रहे थे और मराठियों को जगह नहीं मिल रही थी, तो उनका एक नारा आया था जो सबसे पहला नारा था शिवसेना का, लुंगी की बजाओ पुंगी, समझे, क्योंकि लुंगी पहनते थे ना वो
दक्षिण के लोगों के।
हाँ, sons of the soil जिसको बोलते
south Indians, हाँ, तो वो, और हमेशा मराठियों के लिए लड़ाई लड़ने वाला यदि कोई महाराष्ट्र का अकेला नेता होगा तो वो बाल-, Balasaheb Thackeray होंगे, जिन्होंने लड़ाई लड़ी और किसी भी तरह से कोई समझौता उन्होंने नहीं किया। जब यहाँ पर बात हो रही थी भारतीय जनता पार्टी और मतलब वाजपेयी जी, आडवाणी जी उनके साथ बात कर रहे थे शिवसेना के साथ सरकार बनाने के लिए, तो मुख्यमंत्री की बात हुई तो उनका मुख्यमंत्री किसे भी बनाओ, आदेश मेरा ही चलेगा, खुलकर कहा।
<laughs> खुलकर कहा।
तो ये जो नेतृत्व है, और एक बात और होती थी, क्योंकि मैं मातोश्री में भी गया, बाद में उद्धव साहब ठाकरे का भी इंटरव्यू करने के लिए मैं वहाँ गया था, तो Balasaheb Thackeray के लिए ये कहा जाता था कि मातोश्री का कोई आदमी किसी दूसरे दरवाजे पर नहीं जाएगा, मातोश्री का।
हम्म,
अब वो भी बात रह गई। अब आज जब उनके पुण्यतिथि है उस पर मैं ऐसी बातें करके उनकी आत्मा को तो नहीं दुखाना चाहता, लेकिन ये घटनाएं हुई हैं जिन पर चर्चा बड़ी होती रही है। और उनका जो किसी बात में वो अक्सर बियर लेकर बैठते थे अपने साथ, बियर बहुत पीते थे।
पॉलिटिकली करेक्ट होने की कभी कोई उनको ज़रूरत नहीं पड़ी,
पॉलिटिकली करेक्ट होने की जरूरत उन्हें कभी नहीं पड़ी, ये एक बड़ी बात, कोई दिखावा नहीं।
कोई दिखावा नहीं किया कभी।